Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग DOT MATRIX METHOD के बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं ग्लोबल एंड लोकल अलाइनमेंट के बारे में। देखिए, हमने देखा था कि दो सीक्वेंस अलाइनमेंट स्ट्रेटेजी होती हैं, एक होता है आपका ग्लोबल अलाइनमेंट, दूसरा होता है आपका लोकल अलाइनमेंट। ठीक है, अब थ्री टाइप्स की एल्गोरिथम है जो इन ग्लोबल एंड लोकल अलाइनमेंट को परफॉर्म करती हैं। थ्री टाइप्स की क्या है आपकी एल्गोरिथम है। फर्स्ट एल्गोरिथम होती है आपकी DOT MATRIX METHOD, तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। सेकंड है आपका dynamic programming, programming and third method होता है आपका वर्ड मेथड। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे DOT MATRIX METHOD के बारे में। हमारे दो सीक्वेंस अलाइनमेंट स्ट्रेटेजी होती हैं, ग्लोबल अलाइनमेंट, लोकल अलाइनमेंट, हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं। और थ्री टाइप्स की एल्गोरिथम होती हैं जो लोकल एंड ग्लोबल अलाइनमेंट को परफॉर्म करती हैं, dot matrix method, dynamic programming, word method. आज हम लोग DOT MATRIX METHOD के बारे में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं DOT MATRIX METHOD से। देखिए, DOT MATRIX METHOD को हम डॉट प्लॉट के नेम से भी जानते हैं। Dot plot, dot plot method. Dot matrix method को हम लोग दूसरे नेम से जानते हैं डॉट प्लॉट मेथड। ध्यान से देखिएगा क्या होता है इसमें। बेसिकली ये एक ग्राफिकल वे है, ठीक है, दो सीक्वेंस को कंपेयर करने का। अगर आप इस फिगर में देखें तो आपका ये फर्स्ट सीक्वेंस हो गया, अगर तो ये क्या हो जाएगा, सेकंड सीक्वेंस। तो किसी भी दो सीक्वेंस को आप क्या करेंगे, ग्राफिकल वे में कंपेयर करेंगे टू डी मैट्रिक्स की फॉर्म में। ये क्या है, two D matrix. Two D matrix की फॉर्म में टू सीक्वेंसेस को आप कंपेयर करेंगे। फर्स्ट सीक्वेंस को आप हॉरिजॉन्टली लिख दीजिए, सेकंड सीक्वेंस को आप वर्टिकली लिख दीजिए। आप एक सीक्वेंस आप हॉरिजॉन्टली लिखेंगे, सेकंड सीक्वेंस को कैसे लिखेंगे, वर्टिकली। और क्या करेंगे आप, जहाँ जहाँ आपको सेम सीक्वेंस सेम रेसिड्यू दिखेगा वहाँ आप क्या करेंगे, डॉट प्लेस करेंगे। जैसे जी और जी है तो आपने एक डॉट प्लेस की, ए और टी मैच नहीं कर रहा तो आप ब्लैंक छोड़ देंगे। देन अगेन देखिए आप टी टी दिखा आपको तो आपने क्या किया, डॉट प्लेस की, प्लेस की। मीन्स जहाँ जहाँ आपको रेसिड्यू मैच करते हुए दिखेगा वहाँ वहाँ आप क्या करेंगे, डॉट प्लेस कर देंगे। अब ध्यान से सुनिएगा, आप डॉट प्लेस करने के बाद जो जो डॉट आपस में जुड़ रही हैं आप वहाँ क्या करेंगे, लाइन प्लेस कर देंगे। जैसे ये देखिए क्या हो रहा है, ये डॉट आपस में ज्वाइन कर रही हैं तो आप क्या करेंगे, लाइन ड्रॉ करेंगे। ठीक है, अब देखिए कुछ बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी है। अगर हमारी, ध्यान से सुनिएगा, अगर हमारी लाइन जो है डायगोनली जा रही है, कंटिन्यूस एक डायगोनल लाइन है, ठीक है, अगर इस, ध्यान से देखिए, जैसे कि हमारी ये टू डी मैट्रिक्स है, ठीक है, इस टू डी मैट्रिक्स में सपोज कीजिए डायगोनल लाइन है और बीच में यहाँ पे इंटरप्शन आ गया, बीच में यहाँ पे क्या आ गया, इंटरप्शन आ गया। तो ये इंटरप्शन ये रिवील करते हैं कि यहाँ पर इंसर्शन या डिलीशन हुआ है। ये क्या रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पर इंसर्शन या डिलीशन हुआ है, ठीक है। अगर पैरेलल डायगोनल लाइंस हैं विद इन द मैट्रिक्स वो रिप्रेजेंट करती हैं, जैसे पैरेलल डायगोनल लाइंस हैं विद इन द मैट्रिक्स, तो वो क्या रिप्रेजेंट करेंगी, रिपीटेटिव रीजन्स हैं, repetitive region of the sequence. Means कोई आपके दो सीक्वेंस है उसमें क्या है, रिपीट रीजन प्रेजेंट है, इसलिए क्या आ रही है आपकी पैरेलल डायगोनल लाइन आ रही है। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए, जैसे कि रेड कलर, जैसे कि ये एक लाइन है, ठीक है, इसके पैरेलली अगर ऐसे एक लाइन आ रही होती तो क्या रिप्रेजेंट करता ये कि ये रिपीटेटिव रीजन्स प्रेजेंट है सीक्वेंसेस में। अगर कोई डायगोनल लाइन है, ठीक है, उसके बीच में, उस डायगोनल लाइन के बीच में गैप आ रहा है तो वो रिप्रेजेंट करेगा आपका इंडेल हुआ है, इंसर्शन हुआ है या फिर डिलीशन हुआ है, ठीक है। अब देखिएगा, ध्यान से सुनिए मेरी बात। देखिए डॉट प्लॉट, हम डॉट प्लॉट मैट्रिक्स टिपिकल नहीं है, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी लिमिटेशन क्या आती है, फर्स्ट लिमिटेशन आती है कि आप लॉन्ग, बहुत लॉन्ग सीक्वेंसेस के लिए डॉट प्लॉट मैट्रिक्स करना बहुत हेक्टिक है। बहुत लॉन्ग सीक्वेंस के लिए dot plot, dot plot method बहुत हेक्टिक है। सेकंड इसकी लिमिटेशन क्या आती है कि ये नॉइस लेवल को इंक्रीज कर देता है। नॉइस लेवल को क्या कर देता है, इंक्रीज। कैसे, देखिए अगर ये हमारा प्रोटीन का सीक्वेंस होता तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अ-, अगर ये प्रोटीन का सीक्वेंस होता हमारा तो क्या होता कि फाइव परसेंट चांसेस होते हैं रैंडमनेस, रैंडमनेस के। लेकिन अगर ये डीएनए का सीक्वेंस है तो क्या है, फोर पॉसिबल करेक्टर हैं, ठीक है, तो उनमें से कोई ना कोई आके तो मैच कर ही जाएगा। आपको याद हो मैंने बताया था अगर डीएनए सीक्वेंस है तो वन बाई फोर की प्रोबेबिलिटी होगी, लेकिन अगर प्रोटीन के अमाइनो एसिड के सीक्वेंस की बात आती है तो वन बाई ट्वेंटी प्रोबेबिलिटी आ जाती है। तो डीएनए के सीक्वेंस में क्या आ जाता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस होते हैं मैच होने के वहाँ पर। लेकिन प्रोटीन के केस में क्या आता है, वहाँ पर फाइव परसेंट रैंडम चांस होते हैं मैच होने के, ठीक है। अब देखिए इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए कि लाइक, अ, ट्वेंटी फाइव परसेंट चांसेस ना रहें, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक विंडो सेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, एक विंडो सेट। विंडो सेट कर सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि मैं मान लूँ कि मेरा n इज इक्वल्स टू है थ्री, इट मीन्स दैट कि मैं कंटिन्यूस में थ्री अमाइनो एसिड अगर मुझे एग्जैक्ट मैच करते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर जी टी टी है, अगर इधर भी जी टी टी होगा तो मैं ही, तब ही मैं यहाँ पर डॉट लगाऊंगी। बात समझ आई? N is equals to three का मतलब क्या हुआ, अगर फर्स्ट सीक्वेंस पे थ्री रेसिड्यू हैं इन द उसके रेस्पेक्टिव में अगर सेकंड सीक्वेंसेस पर भी वही सेम थ्री रेसिड्यूज हैं तो ही मैं वहाँ पर डॉट लगाऊंगी, ठीक है। हम तो ये होता है हमारा window size, n is equals to three means window size, n is equals to four हो सकता है, मीन्स एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। तो आप एक विंडो साइज जो है फिक्स कर लीजिए, जिससे कि आपके आ, कह सकते हैं कि रैंडम चांस मैच होने के कम हो जाएंगे, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम क्या आती है कि अगर आप बहुत बड़ी विंडो साइज़ ले लें, अगर आप बहुत बड़ा विंडो साइज़ ले लें तो क्या होगा, लॉन्ग सेंसिटिविटी हो जाएगी, ठीक है। तो अलाइनमेंट की सेंसिटिविटी लॉस्ट हो जाएगी, अलाइनमेंट की सेंसिटिविटी क्या हो जाएगी, लॉस हो जाएगी। इसलिए विंडो साइज़ भी आपको like with in the range लेना होता है, कोई बहुत ज़्यादा भी आप विंडो साइज़ नहीं ले सकते, बहुत कम भी नहीं ले सकते विंडो साइज़। अब कई सारे वेरिएशंस हैं dot plot method के, कई सारे क्या हैं, वेरिएशंस हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं सीक्वेंस को, अगर मेरा कोई ए सीक्वेंस है, ठीक है, अगर मैं इस सीक्वेंस को, इस ए सीक्वेंस को अगर इसी के सेम से ही, अगर हॉरिजॉन्टली मेरा सीक्वेंस ए लिखा हुआ है और वर्टिको वर्टिकली भी मैं सीक्वेंस ए ही लिख दूं, तो मेरे क्या आएंगे, इंटरनल रिपीट एलिमेंट्स आइडेंटिफाई हो जाएंगे। इंटरनल रिपीट एलिमेंट, अगर हमें इंटरनल रिपीट एलिमेंट्स को आइडेंटिफाई करना हो तो हम क्या करेंगे, एक सीक्वेंस, अगर हमारा सीक्वेंस ए है, इस ए सीक्वेंस को इसी के अलाइंड से ही अलाइंड करा दें तो हमें इंटरनल रिपीट एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे, आइडेंटिफाई हो जाएंगे। और dot plot method, dot plot method के बहुत सारे और यूजेस हैं, जैसे कि हम इन्वर्टेड रिपीट्स फाइंड कर सकते हैं। क्या फाइंड कर सकते हैं, इन्वर्टेड रिपीट। कैसे फाइंड करेंगे, ध्यान से देखिएगा। अगर मेरा कोई ए सीक्वेंस है, ठीक है, अब मैं क्या करूं, अगर मैंने ए सीक्वेंस हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली आप कैसे भी लिख, एक डायरेक्शन में लिखा, तो दूसरे डायरेक्शन में आप कैसे लिखेंगे, उस ए सीक्वेंस को रिवर, जैसे ए सीक्वेंस आपने ऐसे लिख दिया, ठीक है, तो आप अब इस डायरेक्शन में कैसे लिखेंगे, रिवर्स कॉम्प्लीमेंट्री। इस ए सीक्वेंस का क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे और कॉम्प्लीमेंट्री करेंगे। जब आप इसका रिवर्स कॉम्प्लीमेंट्री करेंगे और फिर डॉट प्लॉट मैट्रिक्स से डॉट लगाएंगे तो आपको इन्वर्टेड रिपीट्स फाइंड होंगे। क्या फाइंड होगा, इन्वर्टेड रिपीट्स। आप फाइंड कर सकते हैं कौन से इन्वर्टेड रिपीट्स हैं। Inverted repeats means complementary of DNA sequence, self complementary of डीएनए सीक्वेंस। अगर आपको इन्वर्टेड रिपीट्स फाइंड करने हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आप एक डायरेक्शन में अपना सीक्वेंस लिख लीजिए और दूसरे डायरेक्शन में क्या करेंगे आप उसका रिवर्स कॉम्प्लीमेंट्री करके लिख देंगे। तो जब आप मैट्रिक्स पूरा बनाएंगे तो आपको इन्वर्टेड रिपीट्स फाइंड होंगे। आप इस तरीके से इन्वर्टेड रिपीट्स फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए dot plot dot dot matrix method के और भी यूजेज हैं, जैसे कि आप क्रोमोसोमल रिपीट्स आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्रोमोसोमल रिपीट, कहाँ कहाँ क्रोमोसोमल रिपीट वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं nucleic acid secondary structure, acid secondary structure identify कर सकते हैं dot plot method से, ठीक है। आप कंपेयर कर सकते हैं जीन ऑर्डर कंजर्वेशन, कोई भी दो क्लोजली रिलेटेड अगर आपके पास जीनोम है तो आप उनमें जीन ऑर्डर कंजर्वेशन कंपेयर कर सकते हैं। कोई भी दो क्लोज रिलेटेड जीनोम में आप जीन ऑर्डर कंजर्वेशन को कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसकी लिमिटेशन क्या है? देखिए, एक तो मैंने आपको लिमिटेशन बताई कि लॉन्ग सीक्वेंसेस के लिए बहुत हेक्टिक प्रोसेस है, नॉइस लेवल इंक्रीज हो जाता है। ये बेटर है कि अगर आप इसे डीएनए सीक्वेंस के लिए ही करें, ठीक है। आप इसका थर्ड लिमिटेशन क्या है कि ये सिर्फ और सिर्फ पेयर वाइज सीक्वेंस अलाइनमेंट के लिए ही बेटर है, मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट के लिए उतना हेल्पफुल नहीं है, ठीक है। तो इसकी थ्री लिमिटेशन हो। कुछ ऐसे वेब सर्वर्स अवेलेबल हैं जिनसे आप डॉट प्लॉट कर सकते हैं, जैसे कि आपका हो गया dot matcher, dot helix, dot up और मैट्रिक्स प्लॉट। कुछ ऐसे वेब सर्वर्स हैं इनको आप एक्सेस कर सकते हैं और इनसे आप क्या है अपना डॉट मैट्रिक्स बना सकते हैं। कोई भी आप सीक्वेंस लीजिए और उससे आप चेक कर सकते हैं कि उसमें इन्वर्टेड रिपीट प्रेजेंट है या नहीं, ठीक है। अगर आपको इंटरनल रिपीट एलिमेंट फाइंड करने हैं आप वो भी फाइंड कर सकते हैं। कुछ नहीं, एक सीक्वेंस है, जैसे यहाँ पे ए सीक्वेंस लिखा, यहाँ पर भी ए सीक्वेंस लिखिए और दोनों में चेक कीजिए इंटरनल रिपीट्स एलिमेंट हैं या नहीं, ठीक है। तो गाइज I hope so आपको ये DOT MATRIX METHOD अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे चैनल और हमारे चैनल को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप।
तो और भी अगर कोई टॉपिक पढ़ना है तो आप मुझे Gyanvarshaquery@gmail.com पर मेल करके पूछ सकते हैं और हमें Gyanvarsha telegram channel पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यू.